जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सुनते हैं shitala ashtmi vrat ki katha. आप सभी भक्तों को शीतला अष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी के जीवन में माता शीतला की कृपा से आप सभी को सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति हो। शीतला अष्टमी का व्रत जो कि विशेषकर चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन इस व्रत को किया जाता है। वैसे शीतला अष्टमी का व्रत जो कि विशेष करके एक वर्ष में चार बार मनाया जाता है। एक चैत्र के महीने में, दूसरा वैशाख के महीने में, तीसरा ज्येष्ठ के महीने में और चौथा आषाढ़ के महीने में, जो कि शीतला अष्टमी का व्रत सभी जगहों पर मनाया जाता है। सभी अपनी अपनी परंपराओं के अनुसार इस व्रत को धारण करते हैं। जैसे कि चैत्र के महीने में शीतला अष्टमी व्रत में विशेष प्रकार से जो कि शीतल पदार्थ चढ़ाने का इस दिन विधान है और वैशाख में जो कि घी और शर्करा युक्त सत्तू से माता शीतला का पूजन किया जाता है। ज्येष्ठ के महीने में जो कि पहले दिन के बनाए हुए अपूप पुए और पूरी आदि का भोग लगाया जाता है और आषाढ़ के महीने में जो कि घी और शक्कर मिली हुई खीर का नैवेद्य विशेषकर माता शीतला को चढ़ाया जाता है। जो भी सच्ची श्रद्धा के साथ, नियम और निष्ठा के साथ शीतला अष्टमी का व्रत करते हैं तो माता शीतला की कृपा से कुल में जो कि दाह ज्वर, पीत ज्वर, विस्फोटक, दुर्गंध युक्त फोड़े, नेत्रों के समस्त प्रकार के रोग, शीतला की फुंसियों के चिन्ह और शीतला जनित सर्वदोष जो कि इस व्रत के प्रभाव से दूर हो जाते हैं और माता शीतला प्रसन्न होकर के सदा संतुष्ट रहती हैं और सभी प्रकार के शीतला जनित रोगों को दूर कर देती है। चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन जो कि जो भी शीतलाष्टमी का व्रत करते हैं उन्हें चाहिए कि एक दिन पहले ही माता शीतला को जो भी आप भोज्य पदार्थ भोग लगाते हैं वो एक दिन पहले ही जो कि सप्तमी तिथि को रात्रि के समय में, संध्या के समय में तैयार करनी चाहिए और जो भी आप भोजन उनके लिए बनाते हैं, प्रसाद बनाते हैं, वो शुद्ध और सात्विक रूप से ही उस प्रसाद को बनानी चाहिए। और अगले दिन जाकर के जो कि अष्टमी तिथि के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के गंगा नदी में या घर के नहाने के पानी में ही गंगा जल मिलाकर जो कि शीतल जल से ही इस दिन ठंडे जल से स्नान करना चाहिए। गर्म जल का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ठंडे जल से ही इस दिन स्नान करना चाहिए। इससे माता शीतला अति प्रसन्न होती हैं। और फिर पूरे विधि विधान के साथ अक्षत, चंदन, पुष्प, गंध आदि से माता का पूजन करना चाहिए। इस दिन जो कि दीपक जो माता को दिखाया जाता है, शीतला अष्टमी के व्रत में आटे का दीपक तो बनाना चाहिए, उसमें बाती लगा करके घी डाल करके रखनी चाहिए, लेकिन उसे जलाना नहीं चाहिए, वैसे ही माता को अर्पित करनी चाहिए। और फिर नैवेद्य का भोग जब लगाते हैं तो एक दिन पहले का बना हुआ जो कि बासी भोजन ही माता को भोग लगाया जाता है। जितने भी प्रकार के मिष्ठान व्यंजन हो वो माता को भोग लगाने चाहिए और शीतल जल से माता को स्नान आदि करवाने चाहिए, शीतल जल माता को अर्पित करनी चाहिए। इससे माता शीतला अति प्रसन्न होती हैं। चैत्र मास कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि के दिन, जो कि इस दिन बासी भोजन करने का ही विधान है शास्त्रों के अनुसार, इस दिन ताजे भोजन का प्रयोग नहीं करना चाहिए, एक दिन पहले का भोजन करना चाहिए। माता को प्रसाद के रूप में जब आप भोग लगा देते हैं उसके बाद फिर उसे प्रसाद के रूप में भोजन ग्रहण करना चाहिए। इससे माता शीतला अति प्रसन्न होती हैं और अपना कृपा प्रदान करती हैं। इस प्रकार से जो भी व्रत को धारण करते हैं या शीतला अष्टमी के दिन इन नियमों का पालन करते हैं, इससे माता शीतला प्रसन्न होकर के सभी प्रकार के रोगों को नष्ट कर देती है। तो आइए जानते हैं शीतला अष्टमी व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में। अष्टमी तिथि प्रारंभ समय जो कि 14 मार्च 2023 दिन मंगलवार, रात्रि आठ बजकर चौबीस मिनट और अष्टमी तिथि की जो समाप्ति होगी वह 15 मार्च 2023 दिन बुधवार को शाम छह बजकर छियालीस मिनट पे। तो हमें शुद्ध रूप से जो अष्टमी तिथि के लिए समय प्राप्त हो रहा है वह समय 15 मार्च 2023 दिन बुधवार को शीतला अष्टमी का व्रत किया जाएगा। इस दिन सूर्योदय का जो समय होगा वह समय सुबह छह बजकर आठ मिनट और सूर्यास्त जो कि शाम छह बजकर सात मिनट। शीतला अष्टमी के दिन जो राहु काल का समय होगा वह समय दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतीस मिनट तक राहु काल का समय होगा। राहु काल समय के दौरान जो कि किसी भी प्रकार के शुभ या मांगलिक कार्यों के या पूजन आदि का कार्य बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखें। शीतला अष्टमी के दिन नक्षत्र जो कि ज्येष्ठा नक्षत्र सुबह सात बजकर चौंतीस मिनट तक, उसके बाद मूल नक्षत्र योग जो कि सिद्धि योग दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक, उसके बाद व्यतिपात योग। तो शीतला अष्टमी जो कि चैत्र कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि के दिन पूरे विधि विधान के साथ माता शीतला का पूजन करना चाहिए और एक दिन पहले का ही भोज्य पदार्थ माता को अर्पित कर उसे ही ग्रहण करनी चाहिए। इससे माता शीतला अति प्रसन्न होती हैं और अपना कृपा प्रदान करती हैं। तो आइए सुनते हैं शीतला अष्टमी की कथा। अगर आप कथा के लिए अन्नदान, वस्त्रदान आदि के लिए ब्राह्मण दक्षिणा देना चाहते हो तो आप हमें गूगल पे, फोन पे या अकाउंट नंबर के माध्यम से डिस्क्रिप्शन में जाकर के अपने श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार हमें ब्राह्मण दक्षिणा प्रदान कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं shitala ashtmi vrat ki katha. तो बोलिए प्रेम से शीतला माता की।
जय। बहुत समय पहले की बात है कि एक बार माता शीतला ने विचार किया कि चलो मैं धरती पर चलती हूँ और वहाँ जाकर देखती हूँ कि आखिर मेरा पूजन कौन-कौन करता है। यह सोचकर शीतला माता धरती पर आ गई और शीतला माता डुंगरी गांव में पहुंची। वहां पर पहुंचने के बाद शीतला माता ने देखा कि यहाँ पर तो मेरा मंदिर ही नहीं है और कोई भी मेरी पूजा नहीं करता है। वह पूरे गांव में घूम घूम कर देखने लगी। वह एक घर के सामने से निकल रही थी, तभी अचानक उनके ऊपर किसी ने उबले हुए चावल का पानी फेंक दिया। तब वह पानी शीतला माता के ऊपर जा गिरा था और शीतला माता के पूरे शरीर में छाले पड़ गए। फिर माता शीतला के शरीर में अचानक जलन होने लगी। वह पूरे गांव में चिल्लाने लगी कि मैं जल गई हूँ, मुझे बचाओ। लेकिन किसी ने शीतला माता की पुकार नहीं सुनी और वह चिल्लाती हुई एक कुम्हारन के घर के सामने पहुंची। वहां पर एक कुम्हारन अपने घर के दरवाजे पर बैठी हुई थी। उसने जब देखा कि माता पूरी तरह से जल गई हैं, तब उस कुम्हारन ने शीतला माता को बुलाया और कहा, तुम्हारा पूरा शरीर जल गया है, इधर आओ, मैं तुम्हारे ऊपर ठंडा पानी डाल देती हूँ। शीतला माता वहां पर बैठ गई और कुम्हारन ने शीतला माता के ऊपर ठंडा पानी डाल दिया। इसके बाद उसने माता से कहा कि मेरे पास आटे की राबड़ी और दही रखा हुआ है, मैं वह राबड़ी और दही ले आती हूँ, आप उसका भोजन करो, इससे आपके शरीर में ठंडक आ जाएगी। माता ने राबड़ी और दही खा लिया, जिससे माता के शरीर को आराम मिला। इसके बाद उस कुम्हारन ने शीतला माता से कहा कि तुम यहाँ पर आ जाओ, मैं तुम्हारे बालों को बुन देती हूँ। जैसे ही वह कुम्हारन शीतला माता के बाल बुन रही थी, तब उसकी नजर बालों के बीच छुपी हुई आंखों पर पड़ी और यह देखकर वह डर गई। तब माता शीतला ने उस कुम्हारन से कहा कि तुम मुझसे डरो नहीं, मैं कोई भूत या कोई आत्मा नहीं हूँ, मैं शीतला माता हूँ। मैं धरती पर यह देखने आई हूँ कि मेरी पूजा कौन करता है और मेरी पूजा कैसे की जाती है। तब शीतला माता अपने पूरे स्वरूप में आ गई। वह कुम्हारन सोचते हुए परेशान होने लगी। तब माता ने उस कुम्हारन से कहा कि तुम किस सोच में डूब गई हो। तब उस कुम्हारन ने माता से कहा कि मेरे घर में इतनी जगह नहीं कि मैं तुम्हारा आसन लगाकर तुम्हें वहां पर बैठा सकूं, मेरे पूरे घर में गंदगी पड़ी हुई है। तब शीतला माता ने उस कुम्हारन से कहा कि तुम किसी प्रकार की चिंता ना करो। और उसी समय शीतला माता एक गधे पर बैठकर एक हाथ में झाड़ू और एक हाथ में डलिया लेकर पूरे घर को साफ कर दिया था। और शीतला माता ने कुम्हारन से कहा कि मैं तुम्हारी पूजा से अति प्रसन्न हूँ, इसलिए तुम जो भी वरदान मांगोगी मैं तुम्हें वह वरदान अवश्य दे दूंगी। तब उस कुम्हारन ने शीतला माता से कहा कि जिस तरह से आपने मेरे घर की दरिद्रता दूर की है, उसी तरह से आप इस गांव में रहकर इस गांव की दरिद्रता को दूर करें। और शीतला माता ने उसको यह वरदान दे दिया और डूंगरी गांव में शीतला माता का मंदिर बनाया गया। यह कहा जाता है कि जो व्यक्ति डूंगरी गांव में शीतला माता मंदिर पर माथा टेकने के लिए जाता है, उसकी सारी मुरादें पूरी हो जाती है। दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार एक राज्य में एक राजा था, उसका एक ही बेटा था, उसे चेचक यानी कि शीतला निकल आया था। उसी राज्य के एक गरीब परिवार के बेटे को भी शीतला निकली हुई थी। वह परिवार माँ भगवती की पूजा करता था। उस परिवार ने शीतला के समय जिन भी नियमों का पालन किया जाता था उन सब का ध्यान रखा। घर में बिना छौंक के सब्जी बनती थी, भुने या तले हुए खानों और नमक पर पाबंदी थी। घर के सभी लोग ठंडा खाना ही खाते थे। ऐसा कुछ दिन तक चला और उस परिवार का बेटा स्वस्थ हो गया। दूसरी ओर राजा के बेटे का रोग ठीक नहीं हो रहा था। राजा ने शतचंडी यज्ञ पाठ शुरू करवाया। रोज गर्म स्वादिष्ट भोजन बनते थे, भुने और तले हुए भोजन खाया जाता था, मांस भी बनाया जाता था। राजा का बेटा जो भी जिद करता था वह पूरा कर दिया जाता था। इसके कारण राजा के बेटे के शरीर में फोड़े हो गए थे, उसमें खुजली और जलन होने लगी थी। जो उपाय किया जाता था उसका कोई असर नहीं होता था। शीतला का प्रकोप और बढ़ गया। इन सबसे राजा परेशान हो गया। वह सोचने लगा कि आखिर इतने उपाय करने के बाद भी शीतला का प्रकोप शांत क्यों नहीं हो रहा है। राजा के गुप्तचरों ने उसे बताया कि राज्य में एक गरीब परिवार के बेटे को भी शीतला निकल आई थी, लेकिन वह कुछ ही दिनों में स्वस्थ हो गया था। तब राजा ने सोचा कि वह तो माता की इतनी सेवा कर रहा है, फिर भी उनका प्रकोप कम क्यों नहीं हो रहा है, उसका बेटा स्वस्थ क्यों नहीं हो पा रहा है। राजा ये सब बात सोचते सोचते सो गया। उसके स्वप्न में माता शीतला ने उसे दर्शन दिया। राजा से कहा कि वह उसकी सेवा और पूजा से अति प्रसन्न है, लेकिन तुमने शीतला के नियमों को तोड़ा है, इस वजह से शीतला का प्रकोप शांत नहीं हो पा रहा है। इसके लिए तुम खाने में नमक बंद कर दो, बिना छौंक के सब्जी बनाओ, खाने में तेल का प्रयोग ना करो और सभी लोग ठंडा भोजन ही ग्रहण करो। बेटे के पास किसी को मत जाने दो। ऐसा करो, जल्द ही तुम्हारा बेटा स्वस्थ हो जाएगा।
अगले दिन से राजा शीतला माता के बताए गए नियमों का पालन करने लगा। देखते ही देखते कुछ ही दिनों में राजा का बेटा स्वस्थ हो गया। इस प्रकार से माता शीतला के कारण, माता शीतला का पूजन करने के कारण, माता शीतला के व्रत का पालन करने के कारण वह स्वस्थ हो गया। इसी प्रकार से जो भी सच्ची श्रद्धा के साथ माता शीतला का पूजन करते हैं, नियमों का पालन करते हैं, माता शीतला की कृपा से उनके सभी दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं। तो बोलिए प्रेम से शीतला माता की जय। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।